जय सिया राम, मैं हूं आचार्य संदीप, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल Bhagwat Ganga पर। और विगत वीडियोस की भांति इसमें भी मैं लेकर के जो वीडियो आया हूं आप लोगों के लिए, वह भी क्षत्रिय वंश में जो निमुड़ी वंश है क्षत्रियों की, उसी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। निमुड़ी वंश, इसका नाम क्यों पड़ा पहले तो ये जान लीजिए। निमुड़ी वंश इसलिए नाम पड़ा, महाराज ikshvaku के वंश में आगे चल करके महाराज nimi हुए और उन्हीं के नाम से निमुड़ी संज्ञा प्राप्त हुई। चलिए अब इनका सूत्र, शाखा इत्यादि पहले जान लेते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। निमुड़ी जो है ये suryavansh की ही शाखा है। गोत्र इन, इनका होगा कश्यप। प्रवर तीन होंगे, काश्यप, अपेसार और नए ध्रुव। kuldevi kuldevi जो हैं वो प्रभावती देवी होंगी। वेद आपका भी यजुर्वेद है। शाखा वाजसनेय है। सूत्र जो है वो पारस्कर ग्राह्य सूत्र होगा, यानी पारस्कर ग्राह्य सूत्र के अनुसार आप अपना जो संस्कार इत्यादि होते हैं वो करेंगे और उसी अनुसार आप अपना विवाह इत्यादि भी करेंगे, ऐसा जानना चाहिए। प्राचीन राजवंश है nimi, निमुड़ी वंश जो है ये nimi से ही निकला हुआ है, इसीलिए इसकी nimi संज्ञा प्राप्त हुई है। और जाहिर सी बात है जब nimi महाराज से ही निकली हुई है तो ये काफ़ी प्राचीन हो गई। परंतु काफ़ी प्राचीन होने के कारण अब ये उतना सम्मान में नहीं रह गई जैसे suryavansh और रघुवंश इत्यादि हैं। बहुत ज़्यादा मान की दृष्टि से नहीं देखे जाते हैं। इस वंश का संबंध स्थान भेद से क्षत्रियों में होता है। पूरे भारतवर्ष में ये क्षत्रिय अलग अलग स्थान भेद से प्राप्त होते हैं और अधिकतर कुछ बिहार इत्यादि में या पूर्व प्रांत में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो ये रही निमी वंश के बारे में या निमुड़ी वंश के बारे में जानकारी। आशा करूंगा आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिए। जो ना समझ में आई हो बात कमेंट में ज़रूर लिखें। जय सिया राम।